माननीय पुरु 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 मीडिया के मित्रों, सम्मानित अधितिगंड, देवियों और सज्जनों माननी गानमंत्री द्वारा सम्मानित अधितियों की उपस्थिती में इस पुस्तक के विमोचन के इस शुभ हवसर पर आप सभी गणमानी अधितियों का साधर स्वागत करते हुए मुझे हर्ष और सम्मान का अनभव हो रहा है यह पुस्तक माननी उपराष्टपती श्रीयमिंका इनाइड़ों जी के कारिकाल के पथम वर्ष के दोरान किये गए कारिक्रमों, विमर्षों, उनके द्वारा प्रारम की गई पहलों उनके अनभवों का सचित संकलन है चरैवेती, चरैवेती के वेदिक आखवान की युक्ति स्वीकार करते हुए उपराष्टपती ने अपने कारियाले में एक वर्ष के काल को मुविंग अन, मुविंग फॉवर्ड का सिर्शत प्रदान किया है यह आशाबाद और उत्साह को दर्शाता है जिन में गतिशी रता और निर्देशन दोनों समाहित है उपराष्टपती सच्वाले में हमारे लिए यह वर्ष अवसरपूर्ण अधासंतोष्प्रद रहा व्यस्त राजनीते से मुक्त होने के बावजूद उपराष्टपती जे ने आम नागरिकों से अपना सतत और आत्मी संबंध बनाए रखा है जीवन के विभिन ख्षेतरों से विभिन प्रांतों के विभिन भाशाएं बोलने वाले विभिन आयुवर्ग और सामाजिक परिवेश से आये देश के नागरिकों से उपराष्टपती जी अपने विचार साज़ा करते भी हैं और उनके विचारों और अनभवों को आत्मियता के साथ सुनते भी हैं यह पुस्तक आशा और प्रेरणा से पूर्ड भारत के स्वर्णि महविष्य के लिए हमारी साज़ा आशा और आकांशाओं का दस्कावेज है उपराष्टपती के रूप में उन्होंने अपनी नई भूमिका विकास के एक उत्प्रेरत के रूप में मिर्धारित की है इस पुस्तक के परकाशे के रूपा पुब्लिकेशन तथा उनकी टीम के प्रयासों के लिए हम उनके आभारी हैं एक बार पुनह आप महानभावों की उपस्थिती के लिए आपका अभिनंदन करता हूँ और आपका साधत स्वागत करता हूँ लादी और में लेश्ट रोप्रेज्ट कि लिए टॉप एफ इस स्वाट में से लिए जाम ईंदनाओ करता हूए इस पर्चूज्ट इस इस प्रिजश्टारि को आपर इस पूंदिछ इस प्रॉबरानिष पर्याविट्प्र्स लोड्या धेर्ध लोड़ीक बेदिकॉलयू पेस पड़िकॉल उतिवित इनास्वेश्टॆ मुवायल। We welcome honourable ministers, MPs, MLAs, mayors, distinguished diplomats, judicial officers, senior officials and members of the media. We are happy that many farmers are also with us for this function. We are thankful to the Rupa publication, the publishers of this book and appreciate the efforts put in by the team. I once again take the opportunity to extend a very warm welcome to our distinguished guests who have joined us on this occasion. Thank you. धन्यवाद सबराव जी